लखनऊ से बड़ी खबर आपको बता दें, कोलकाता में होगी सपा राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक। 17 से 19 मार्च के बीच सपा राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होने जा रही है। Akhilesh yadav के तीसरी बार राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने के बाद नई कार्यकारिणी की पहली बैठक होगी और इसे लेकर जो तैयारियां हैं वो भी शुरू हो गई है। इसमें लोकसभा चुनाव की रणनीति बनेगी, पार्टी की रीति नीति में बदलाव पर भी चर्चा की संभावना है और इस बैठक में 20 प्रदेशों के अध्यक्ष भी हिस्सा लेंगे। बड़ी जानकारी, 2024 की तैयारियों में जुट चुकी है samajwadi party और 17 से 19 मार्च के बीच सपा राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होगी जिसमें 2024 को लेकर मंथन किया जाएगा और akhilesh yadav के तीसरी बार राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने के बाद नई कार्यकारिणी की ये पहली बैठक है। तो सपा का Mission 2024 क्या है, पॉइंट्स के जरिए जरा समझिए। लोकसभा चुनाव पर कोलकाता में यह अहम बैठक होने जा रही है। 17 से 19 मार्च के बीच samajwadi party राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होगी। Akhilesh yadav के तीसरी बार राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने के बाद ये पहली बड़ी बैठक मानी जा रही है। इसी के साथ साथ नई कार्यकारिणी की पहली बैठक में जो 20 प्रदेश है उनके अध्यक्ष भी शामिल होंगे, ये आशंका जताई जा रही है। इसी के साथ साथ जो राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक है उसमें लोकसभा चुनाव की रणनीति बनेगी, मंथन किया जाएगा। samajwadi party की रीति नीति में भी जो बदलाव है उस पर भी चर्चा संभव मानी जा रही है। तो काफी अहम 2024 मुख्य रूप से फोकस रहने वाला है कि कैसे जो तीसरा मोर्चा है वो मजबूती के साथ आगे आए, इसे लेकर इस बैठक में मंथन किया जा सकता है। कोलकाता में 17 से 19 मार्च के बीच ये बैठक होनी है जिसमें 20 प्रदेशों के जो अध्यक्ष हैं वो भी शामिल होंगे, akhilesh yadav शामिल होंगे। और आपको ये भी जानकारी दे दें कि राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में सबसे ज्यादा फोकस रहने वाला है लोकसभा चुनाव। आने वाले समय में लोकसभा चुनाव होने हैं तो कैसे samajwadi party मजबूती से सामना करेगी 2024 के चुनाव का, कैसे उतरेगी, क्या रणनीति रहेगी, इसे लेकर मंथन किया जाएगा और साथ ही साथ जो रीति नीति है उसमें भी बदलाव संभव माने जा रहे हैं। अब खबर लखनऊ से है जहां अल्पसंख्यकों को लुभाने में भाजपा जुटी हुई है। एक देश एक डीएनए से अल्पसंख्यकों में पैठ भाजपा की तरफ से बढ़ाई जाएगी। Mission 2024 की तैयारियों में भारतीय जनता पार्टी जुट चुकी है और अल्पसंख्यकों के घरों में पैठ बनाने के लिए ये बड़ी तैयारी की जा रही है। आपको ये भी जानकारी दे दें कि लोकसभा चुनाव से पहले यूपी भाजपा अल्पसंख्यक मोर्चा का ये बड़ा दाव माना जा रहा है। मुजफ्फरनगर में स्नेह मिलन सम्मेलन करेगा यूपी भाजपा अल्पसंख्यक मोर्चा और केंद्रीय राज्य मंत्री और स्थानीय सांसद संजीव बालियान समेत भाजपा के बड़े नेताओं को मंच पर एक साथ लाने की तैयारी है। भाजपा अल्पसंख्यक मोर्चा प्रदेश अध्यक्ष की अगुवाई में 1 लाख लोगों का सम्मेलन कराने की तैयारी है। पसमांदा मुस्लिम सम्मेलन के जरिए मुसलमानों को साधने की पूरी कोशिश की जा रही है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के मुसलमानों को साधने के लिए भाजपा की तैयारी है और अल्पसंख्यकों को जोड़ने के लिए कल्याण विभाग मंडल स्तर पर रोजगार मेलों का आयोजन भी किया जा रहा है।
तो एक देश और एक डीएनए प्लान का मकसद क्या है भारतीय जनता पार्टी का, ये जरा समझिए। अल्पसंख्यकों को भाजपा से जोड़ना ये मुख्य फोकस है और मुजफ्फरनगर दंगों के दर्द पर मरहम लगाने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी की तरफ से की जाएगी। और इसी के साथ साथ पश्चिमी यूपी के मुसलमानों में अपनी पैठ बनाने की भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ये बड़ी कोशिश मानी जा रही है। इसी के साथ साथ जो अल्पसंख्यक है उनके मन में भाजपा को लेकर जो भ्रम है उसे दूर करने की कोशिश भी की जाएगी। साथ ही साथ जो पसमानदा समाज को साथ लाने की कोशिश है, इससे पहले भी हमने देखा तमाम सम्मेलन किए गए थे पसमानदा समाज के साथ में, एक बार फिर से कोशिश है। और साथ ही साथ जो अल्पसंख्यक है उसमें भाजपा की स्वीकार्यता को बढ़ाना भी मकसद है। साथ ही साथ 2024 लोकसभा चुनाव में कैसे 80 सीट हासिल करनी है इस पर भी फोकस है, क्योंकि दावा किया जा रहा है कि 80 सीट हासिल करनी है और इसीलिए जो ये तैयारी है ये तेज भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कर दी गई है। तो एक देश और एक डीएनए प्लान का ये पूरा मकसद भारतीय जनता पार्टी का रहने वाला है, जिसमें मुख्य फोकस रहेगा कि कैसे अल्पसंख्यकों को लुभाना है और इसके लिए जो नेता हैं, जो मंत्री हैं, उन्हें जिम्मेदारियां दी गई है। आने वाले समय में एक बड़ा सम्मेलन भी भारतीय जनता पार्टी की तरफ से किया जा सकता है। तो यूपी भाजपा अल्पसंख्यक मोर्चा की ये तैयारी, मुजफ्फरनगर में 1 लाख लोगों का सम्मेलन कराने की तैयारी है। बड़ा सम्मेलन माना जा रहा है जिसमें अल्पसंख्यकों को लुभाने की कोशिश की जाएगी। एक देश एक डीएनए प्लान से अपनी पैठ बढ़ाएगी भारतीय जनता पार्टी अल्पसंख्यकों के बीच में। और किस तरीके से अल्पसंख्यकों के मन में भाजपा को लेकर भ्रम दूर करना है, इसे लेकर जनता के बीच जाएगी, अल्पसंख्यकों के बीच में जाएगी। और इसीलिए माना यह जा रहा है कि मुजफ्फरनगर में ये बड़ा जो सम्मेलन है वो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से किया जाएगा 2024 से पहले। तो देखिए तमाम तैयारियां की जा रही है 24 को लेकर। एक तरफ samajwadi party तो दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी भी अपनी तमाम जो तैयारियां हैं वो तेजी से करती हुई नजर आ रही है। कैसे 80 में से 80 सीटें जीतनी है, क्योंकि दावा लगातार किया जा रहा है कि इस बार 80 में से 80 सीटें जीतेंगे, लेकिन कैसे पैठ बढ़ानी है और कैसे उन सीटों पर भी जीत हासिल करनी है जिस पर पिछली बार जो आंकड़ा था वो कम था, जिस पर पिछली बार हार का सामना करना पड़ा, उन पर कैसे पैठ बढ़ानी है और मुख्य रूप से जो अल्पसंख्यक है उन्हें कैसे लुभाना है, इस पर फोकस रहने वाला है। तो एक देश एक डीएनए प्लान से अल्पसंख्यकों के पैठ बढ़ाएगी भारतीय जनता पार्टी। भाजपा की अल्पसंख्यकों के घरों में पैठ बनाने की ये बड़ी तैयारी मानी जा रही है। मुजफ्फरनगर में स्नेह मिलन सम्मेलन करेगा भारतीय अल्पसंख्यक मोर्चा, जिम्मेदारी दी गई है जिसमें 1 लाख लोगों को सम्मेलन कराने की ये तैयारी है। 1 लाख जो लोग हैं उन्हें जुटाया जाएगा और अल्पसंख्यकों के मन में जो भाजपा को लेकर भ्रम है उसे दूर करने की कोशिश की जाएगी। पसमांदा समाज को साथ लाने की कोशिश की जाएगी। इससे पहले भी तमाम चुनाव में देखा हमने किस तरीके से पसमांदा समाज के लोगों को साथ लाने की कोशिश की गई, सम्मेलन पे सम्मेलन किए गए और एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी की यही तैयारी है कि कैसे जो पसमांदा समाज के लोग हैं उन्हें भारतीय जनता पार्टी की ओर कैसे आकर्षित करना है, कैसे भारतीय जनता पार्टी के साथ लाना है। और इस खबर पर और ज्यादा जानकारी देने के लिए लखनऊ से संवाददाता विवेक त्रिपाठी हमारे साथ जुड़े हैं। विवेक, पहले तो जानना चाहेंगे आपसे, एक देश एक डीएनए क्या है ये भारतीय जनता पार्टी का प्लान और कैसे काम करेगा ये?
देखिए, मोहन भागवत ने इसके पहले भी कहा था, एक देश एक डीएनए की बात उठाई थी और इसको लेकर यूपी में खासकर जो पसमांदा मुस्लिम समाज की पॉलिटिक्स बीजेपी कर रही है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। पसमांदा मुस्लिम सम्मेलन तमाम किए, विधानसभा चुनाव के पहले तमाम ऐसे सम्मेलन किए थे पसमांदा मुस्लिमों को जोड़ने के लिए। और अब जो स्नेह सम्मेलन है, एक तरह से होली का भी माहौल है और उसके बाद रमजान भी शुरू होने वाले हैं, मुस्लिमों को ज़्यादा से ज़्यादा खासकर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जोड़ने के लिए वहाँ से अभियान की शुरुआत होगी और संजीव बालियान समेत तमाम बड़े नेता इसमें एक मंच पर होंगे। और जो कुंवर बासित अली हैं, अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ के भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उन्होंने भी पूरी तैयारी कर ली और मूल जिम्मेदारी उन्हीं की है, बासित अली की जिम्मेदारी है कि इस सम्मेलन को, इस स्नेह सम्मेलन को कैसे आगे बढ़ाया जाएगा और एक देश एक डीएनए की बात को कैसे नीचे तक ले जाएंगे। जो ऊपर से संगठन से ये आया है, एक ये नारा आया है और उसको नीचे तक कैसे लोगों को उससे प्रेरित करेंगे, जोड़ेंगे और मुस्लिम के पसमांदा समाज से कैसे पार्टी जुड़ेगी। लोकसभा चुनाव भी आने वाले हैं, लोकसभा चुनाव की तैयारियों में जुटी है। होली का मौका ऐसा होता है जब बहुत सारे ऐसे सम्मेलन करके तमाम लोगों को जोड़ के एक मैसेज देने की कोशिश करती है बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी। और सबसे खास बात यह है कि रमजान आने वाले हैं, तो रमजान के पहले 23 तारीख के आसपास, 22-23 के आसपास मार्च में, इसी मार्च में, या फिर रमजान के बाद, शुरू होने के पहले या शुरू होने के बाद इन सम्मेलनों की रूपरेखा तय की गई है मुस्लिम समाज को जोड़ने के लिए, एक मंच पर लाने के लिए।
जी
ये भाजपा का बड़ा अभियान है पसमांदा मुस्लिम समाज के एक दूसरा जो इसके पहले पसमांदा सम्मेलन हुए थे और अब इसी क्रम में ये दूसरा सिलसिला शुरू होगा जो स्नेह सम्मेलन है, उनको नाम दिया गया है स्नेह सम्मेलन का। इसके जरिए मुस्लिम तक पैठ होगी। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के बाद सीधे सीधे पूरे यहाँ अवध क्षेत्र में होगा, उसके बाद पूर्वांचल में इस तरह के सम्मेलन कराए जाएंगे और पूरे उत्तर प्रदेश में अलग अलग जगहों पर सम्मेलन होंगे। हालांकि इसका अभी कोई जैसे जो प्लान होता है वो प्लान अभी चाकआउट नहीं हुआ है, लेकिन ये तय हो गया है कि वहाँ जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश से इसकी शुरुआत होगी। कुंवर बासित अली जो इस पूरे सम्मेलन की रूपरेखा तय कर रहे हैं, उन्होंने बीजेपी के बड़े लीडर से, प्रदेश अध्यक्ष हो या केंद्रीय स्तर के जो नेतृत्व क्षमता जिनके अंदर है, नेतृत्व अधिकारी हैं, वहाँ उनसे बात हो गई है, पूरे रूपरेखा तय हो गई है, तारीखें क्या होंगी इस सम्मेलन की, रमजान की वजह से थोड़ा सा।
बिल्कुल, तो एक बड़ा सम्मेलन करने की कोशिश की जा रही है अल्पसंख्यकों को लुभाने की कोशिश की जा रही है विवेक। अब देखने वाली बात यह है कि कितना फायदा 2024 में भारतीय जनता पार्टी को इसका मिलता है। बहुत धन्यवाद आपका तमाम जानकारी के लिए। चलिए आगे बढ़ेंगे तो गोरखपुर में सीएम योगी आदित्यनाथ ने जनता दरबार लगाया है। सीएम योगी ने इस दौरान लोगों की समस्याओं को सुना और उसे जल्द से जल्द दूर करने के भी निर्देश दिए हैं। इस दौरान सीएम योगी बच्चों को टॉफी देते हुए भी नजर आए। तो गोरखपुर के दौरे पर हैं सीएम योगी आदित्यनाथ और तस्वीरें आप देखिए। हमेशा ये रहता है, रूटीन रहता है सीएम योगी आदित्यनाथ का कि जब भी अपने संसदीय क्षेत्र में रहते हैं सबसे पहले लोगों की समस्याओं को सुनते हैं और जो लोग वहां पर अपनी फरियाद लेकर पहुंचते हैं उनकी समस्याओं का जल्द से जल्द निस्तारण हो, ये पूरी कोशिश रहती है सीएम योगी आदित्यनाथ की। और ये तस्वीरें भी आप देख रहे हैं, जनता दरबार सीएम की तरफ से लगाया गया जहां पर तमाम बड़ी संख्या में फरियादी पहुंचे थे अपनी समस्याओं को लेकर और मौके पर जितने भी अधिकारी थे उन्हें इन समस्याओं का जल्द से जल्द निस्तारण करने की भी सीएम योगी की तरफ से आदेश दे दिए गए हैं। तो सीएम योगी का ये जनता दरबार और उससे ये तस्वीरें भी आप देख रहे हैं किस तरीके से लोगों की समस्याओं को सुन रहे हैं। जो लोग अपनी अपनी अर्जी लेकर पहुंचे हैं उनकी समस्याओं को सुना, उनकी फरियादों को सुना और उसके बाद जो लोग हैं निस्तारण करने के भी निर्देश दे दिए हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे। लखनऊ से बड़ी खबर आपको बता दें तो कोविड काल में अभिभावकों से ली गई फीस वापस होगी, ये बड़ी जानकारी मिल रही है। फीस का जो 15% शुल्क है अभिभावकों को करना होगा वापस। 2020 और 21 से अभिभावकों से ली गई फीस वापस होगी। सरकार ने 16 फरवरी को शासन को आदेश दिए थे और आदेश की अनदेखी करने वाले स्कूलों पर कार्रवाई होगी। इधर शिकायत पर जिला शुल्क नियामक समिति करेगी सुनवाई, ये बड़ी जानकारी मिल रही है, बड़ा अपडेट है। तो कोरोना काल में जो अभिभावकों से फीस ली गई थी स्कूलों की तरफ से, वो अब वापस स्कूलों को देना होगा अभिभावकों को। 15% शुल्क अभिभावकों को वापस करना होगा स्कूलों की तरफ से। 2020 और 21 में अभिभावकों से ली गई जो फीस है उसे वापस करना होगा स्कूलों में। अगर स्कूलों ने फीस वापस नहीं की तो आगे कार्रवाई भी हो सकती है। सरकार ने 16 फरवरी को शासन को इसके लिए आदेश दिए थे और अगर आदेश की अनदेखी की गई तो स्कूलों पर बड़ी कार्रवाई होगी। अब बात करेंगे आलू किसानों की तो देखिए यूपी में आलू किसानों का बुरा हाल है। मंडियों में आलू के सही दाम नहीं मिल रहे। इधर कोल्ड स्टोरेज के बाहर लंबी लंबी कतारें लगी है। हापुड़, फर्रुखाबाद, मैनपुरी, इटावा और फिरोजाबाद, आगरा, कमोवेश सभी जगह आलू बेल्ट में यही हाल नजर आ रहा है। इधर सपा महासचिव शिवपाल यादव ने ट्वीट करके कहा है कि आलू खरीद लो सरकार, सरकार को नसीहत देते हुए नजर आए। अन्नदाता कब तक कतार में रहेगा, अच्छे दिन के इंतजार में है। इधर किसान नेता राकेश टिकैत ने यह कहा है कि इस बार आलू किसान सबसे ज्यादा आत्महत्या करेगा क्योंकि खरीद नहीं हो रही है और लिहाजा उसके सामने कोई विकल्प नहीं बचा है। किसान आज दुखी है और देश में वैचारिक क्रांति होगी, लोग बहुत परेशान हैं।
बड़ी खबर आपको बरेली से बता दें, जहां महज 200 रुपए के विवाद में एक बुजुर्ग महिला की हत्या कर दी गई। उधार के 200 रुपए के लिए दबंगों ने महिला को जमकर पीटा। दबंगों ने बुजुर्ग महिला की पीट पीट कर हत्या कर दी। घर में घुसकर बुजुर्ग महिला से मारपीट की गई। इधर बीच बचाव में आए लड़कों के साथ भी इन दबंगों ने मारपीट की। बड़ी खबर बरेली से, जहां महज 200 रुपयों के लिए दबंगों ने बुजुर्ग महिला की पीट पीट कर हत्या कर दी। अब खबर बाराबंकी से है, जहां सड़क हादसे में युवक की मौत। ट्रैक्टर ने सड़क किनारे खड़े युवक को रौंद दिया। हादसे के बाद जो ट्रैक्टर चालक था वो ट्रक छोड़कर मौके से फरार हो गया। हादसे में सुरदीप नाम के युवक की मौत हो गई है। ट्रॉली में क्षमता से ज्यादा आलू लदा था। थाना मोहम्मदपुर खाला के मोहम्मदपुर चौराहे का मामला बताया जा रहा है। तो सड़क किनारे इस युवक को रौंद दिया गया, जिसके बाद जो युवक था उसकी मौके पर ही मौत हो गई।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।